हाय फ्रेंड, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं E C S N T ten Portugal का आज का जो मैच नंबर तैंतीस होगा, जो खेले जाने वाला है CK vs OEI के बीच में शुरू होगा। मैच का टाइम रहने वाला है आज रात दस बजे मैच शुरू होगा। वेदर की बात करें तो मौसम बिल्कुल साफ रहेगा। वेन्यू देखें सेम ग्राउंड पर मैच है। पिच रिपोर्ट की बात करें आर्टिफिशियल विकेट है। एवरेज स्कोर यहाँ पर सौ से एक सौ तीस के बीच में बनने वाला है। वेन्यू रिकॉर्ड देखें तो टोटल अब तक बत्तीस मैच कंप्लीट हुए हैं, पंद्रह मैच जीता बैटिंग फाइनल टीम ने, वो सत्रह मैच में चेंज हुआ है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करें CK की टीम की। तो टीम की बात करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाके सब्सक्राइब कर लेना है। और टेलीग्राम से ज्वाइन होना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर ही आपको अप टू फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा जहाँ कमेंट करते हो वहाँ पर ऊपर ऊपर आपको पिन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे हमारे कमेंट पर क्लिक कर आप टेलीग्राम चैनल पहुँच जाओगे, वहाँ ज्वाइन हो सब पर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। बात कर ले CK की टीम की, चार मैच के लिए टीम पहले दो मैच ना कमाल के विन किए, पर लास्ट के दोनों मैच ये हारी हैं। लास्ट मैच में ओपनिंग की थी वालिद एजाज ने, रविंद्र सिंह ने। वालिद एजाज की बात करें तो यहाँ पर क्या हुआ है, पैंतीस एक विकेट दो विकेट है, पर लास्ट दोनों मैच हुए ना, दोनों मैचों में इन्हें बॉलिंग नहीं मिली। तो मैं तभी बोलता हूँ कि आपको t10 में आपको ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है, हो सके तो आपको ग्राउंड खेलना है, स्मॉल आपको नहीं खेलना है, क्योंकि यहाँ पर बंदा अच्छा करके जाता है ना, उसके जस्ट मैच में यहाँ पर इन्हें फ्लॉप कर देते हैं। यहाँ से आ जाता है रविंद्र सिंह की बात कर लें, नौ बैटिंग एक विकेट छत्तीस दो विकेट पाँच एक विकेट है। पहले मैच में नौ बैटिंग है, पर लास्ट के तीनों मैचों में कमाल की बॉलिंग इन्होंने की है, प्लस बैटिंग अच्छी कर लेते हैं। रवि कुमार दो विकेट बीस not out no batting zero run है। दो हज़ार चौबीस में आठ मैच खेले एक सौ उन्यासी रन दो विकेट। सत्येंद्र सिंह चौवन जीरो विकेट एक विकेट नो बैटिंग बारह जीरो विकेट है। पहले मैच में और सेकंड मैच में अच्छे पॉइंट आपको दिए हैं। लवप्रीत सिंह नो बैटिंग सत्रह सात पाँच रन है। दो हज़ार चौबीस में आठ मैच में उनतीस रन सात का एवरेज है। मंजीत सिंह यहाँ से नो बैटिंग दो विकेट तैंतीस दो विकेट है। पहले मैच में रिकॉर्ड इनका डाउन रहा, पर लास्ट तीनों मैचों में कमाल के पॉइंट इन्होंने आपको दिए हैं। महमूद अबरार की बात कर लें, जीरो विकेट एक विकेट और यहाँ से जीरो विकेट है। सिर्फ एक ही मैच में दो ओवर डाल के एक विकेट इन्होंने निकाला है, बाकी तीन मैच में रिकॉर्ड खराब रहा। गुरजीत सिंह नो बैटिंग जीरो विकेट तीन विकेट और चौदह एक विकेट है। पहले दो मैचों में रिकॉर्ड खराब था, पर लास्ट दोनों मैचों में ना सुपर पारी के लिए बॉलिंग देख सकते हो, बॉलिंग काफ़ी अच्छी है इनकी। रोहित कुमार चौदह एक wicket no batting no batting तेरह not out है। पहले मैच में दो ओवर डाले एक विकेट निकाला, उसके बाद में तीनों मैचों में बॉलिंग नहीं मिली। दो हज़ार चौबीस में ना छः मैच के लिए एक विकेट निकाला। जगदीप सिंह एक विकेट दो विकेट जीरो विकेट है। दो हज़ार चौबीस में सात मैच में एक विकेट है। बात कर लें यहाँ से राजवीर सिंह की, नो बैटिंग एक विकेट है, t10 के दो मैच में जीरो विकेट है। बात कर ले बेंच की, तो बेंच में से जो भी खेलता है उनकी जानकारी आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। देख लेते हैं स्टार्टिंग और यहाँ से डेथिंग ओवर। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग को डालने जाएंगे यहाँ से जगदीप सिंह, गुरजिंदर सिंह, सत्येंद्र सिंह। डेथ को डालने जाएंगे यहाँ से वालिद एजाज, यहाँ से बिचला सिंह, मंजीत सिंह। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिमिटेड रहने वाले हैं। तो यहाँ पर बात करें दूसरी टीम OEI की, चार मैच के लिए टीम चारों मैच ये विन करके आ रही है। लास्ट मैच में ओपनिंग की थी आसिम सरवर ने और इमरान खान ने। आसिम सरवर की बात करें उनचास जीरो विकेट, बहत्तर not out, चौवन जीरो विकेट, चौदह जीरो विकेट है। यहाँ पर देख सकते हो इन्होंने बॉलिंग की, बॉलिंग से विकेट तो नहीं मिला पर बैटिंग सुपर करता है बंदा, अच्छा ऑप्शन होने वाला है, आपको मौका जरूर टीम में देना है। इमरान खान बत्तीस इक्कीस एक और सैंतीस रन, एक ही मैच ऐसा गया इसमें कुछ नहीं कर पाए, बाकी तीनों मैचों में सुपर पार के लिए बल्ले से हैं। 2024 में 14 मैच में दो सौ बयासी रन, अट्ठाईस का एवरेज है। केन रोड की बात कर रहे हैं एक चौंतीस इकहत्तर और सैंतालीस not out. पहले मैच में रिकॉर्ड डाउन था पर लास्ट तीनों मैचों में सुपर पार के लिए है। 2024 में अट्ठारह मैच के लिए पाँच सौ इक्यावन रन, जीरो विकेट है। मियाँ शाहिद एक और बारह not out, दो हज़ार चौबीस में सोलह मैच में एक सौ तीन रन, चौदह विकेट। रविंद्र कुमार एक no batting no batting no batting है। ओवरऑल बारह मैच में एक सौ छब्बीस रन, एक विकेट है। Junaid Khan zero wicket zero wicket zero wicket zero wicket है। तीनों मैचों में कन्फर्म बॉलिंग की पर एक भी विकेट ये नहीं निकाल पाए। रिकॉर्ड देखे पुराना तो 2024 में इन्होंने 22 मैच में ना रन तो सड़सठ ही बनाए पर 18 विकेट निकाले थे, पर यहाँ पर लास्ट मैच में इन्हें बॉलिंग से विकेट नहीं मिले। Girish Singh no batting no batting है। 2024 में चौदह मैच अट्ठारह मैच में एक विकेट है। गुरजीत सिंह दो विकेट एक विकेट एक विकेट और जीरो विकेट है। पहले तीन मैच में कमाल की बॉलिंग की विकेट निकाले हैं पर लास्ट के मैच में ना बॉलिंग मिली विकेट नहीं मिला। 2023 में सात मैच में जीरो विकेट। कृष्णा न्यूपाने की बात कर लें, नो बैटिंग एक विकेट दो विकेट जीरो विकेट है। पहले और लास्ट दोनों मैचों में ना विकेट इन्हें नहीं मिला, बाकी सेकंड और थर्ड मैच में कमाल की बॉलिंग की है। अमित कुमार दो विकेट जीरो विकेट है। 2022 में सात मैच में एक विकेट है। असद महमूद एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट है। यहाँ पर दो मैचों में विकेट मिले, लास्ट मैच में बॉलिंग मिली विकेट नहीं मिला। 2024 में दस मैच में दस विकेट। बात कर ले बेंच की, बेंच में से जैसे यहाँ से ना ताज महमूद खेलता है, अच्छा ऑप्शन होने वाला है, अगर खेलेगा तो टीम में मौका जरूर दूंगा। बाकी बेंच में से जो भी खेलता है जानकारी आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो यहाँ से देख लेते हैं स्टार्टिंग और डेथिंग और। स्टार्टिंग को डालने जाएंगे यहाँ से ए महमूद, जुनेद खान। डेथ को डालने जाएंगे यहाँ से के नेपन, यहाँ से अमित कुमार, असीम सरवर। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए मिनट रहने वाले हैं। तो यहाँ पर वीडियो का एनालिसिस वाला पार्ट चुका है कंप्लीट। चलते हैं अपने डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम की तरफ जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाके सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम नहीं चलते अपने डेमो टीम की तरफ। यहाँ पर देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम अपने विकेट सेशन से करना एल सिंह को, यहाँ से सी ग्रैंड शील्ड्स डब्ल्यू एजाज को, ऑलराउंडर सेशन से S Sarwar, S Singh, R Singh, G Singh, I Khan को, बॉलिंग सेशन से एम सिंह के निप्पन को, यहाँ से जे सिंह को। कैप्टन करूंगा ए सरवर को, वाइस कैप्टन करूंगा आर सिंह को। बट ये मेरी फाइनल टीम बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ मेरी डेमो टीम है। फाइनल टीम में आपको बैटिंग ऑर्डर आने के बाद में ही दे पाऊंगा, क्योंकि ना बैटिंग ऑर्डर में काफ़ी चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए आपको टेलीग्राम से जाकर ज्वाइन हो जाना है, क्योंकि अगर आपको अच्छी विनिंग करनी है ना तो आपको जरूर से जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि पिछले मैचों में काफ़ी लोगों ने हमारी टीम से अच्छी विनिंग की है। अगर आपको इस मैचों में अच्छी विनिंग करनी है तो ज़रूर से जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और प्यारा सा कमेंट जैसे सपोर्ट आप हमारे चैनल बनाए रखेंगे। धन्यवाद आपको हमारी वीडियो देखने के लिए।